राजधानी की बियानी कॉलेज में जल शुद्धिकरण को लेकर एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में कॉलेज प्रोफेसर ने जापानी कंपनी के साथ मिलकर बनाई गई वाटर प्योरीफायर मशीन का उद्घाटन किया और मोबाइल डिवाइस से संचालित इस मशीन की प्रदर्शनी लगाई। आपको बता दें कि मशीन से हानिकारक तत्वों को अलग कर पानी को शुद्ध किया जा सकता है।
देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि हमारी बॉडी में बहत्तर प्रतिशत पानी है और हम सब लोगों ने बहुत सी गलतियां कर रखी है। हमने प्लास्टिक, मोबाइल हम जहां इच्छा हो वहां डाल देते हैं और ये धीरे धीरे पानी में पहुंच जाता है और ये पानी में पहुंचने के बाद लेड क्रिएट करता है, हैवी मेटल क्रिएट करता है और ये इसके कारण बीमारियां होती है। तो ये बहुत ही मुनासिब लगा कि अगर हमें स्वस्थ रहना है तो पानी का अच्छा होना बहुत ही ज़रूरी है। राजस्थान में तो वैसे भी पानी कम है, अब उस पानी को अगर हम हाइजीनिक ना बनाएं तो हम स्वस्थ कैसे रह सकते हैं भला। तो बियानी ग्रुप ऑफ कॉलेज हमेशा ये ये प्रायोरिटी पे रहा है उसका कि बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ टेक्नोलॉजी से भी जोड़ा जाए। मुझे इस बात पे बहुत प्राउड है कि हमारे डायरेक्टर डॉक्टर मनीष बियानी जो रिसर्च साइंटिस्ट है, उन्होंने ये डिवाइस तैयार किया है। मुझे लगता है ये बहुत ही खूबसूरत डिवाइस है। इसकी लागत पे हम जाते हैं तो लगभग पाँच सौ रुपये का जग है और हज़ार रुपये की इसमें कार्टेज लगी है। ये सारे लेड को क्लियर कर देती है। तो मुझे लगता है कि घर घर ऐसा इक्विपमेंट होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो हम अधिक स्वस्थ रह सकेंगे, बीमारियों से दूर रह सकेंगे। बहुत अच्छा हो कि बीमार होने से पहले हम बीमारी की रोकथाम कर दें और पानी बीमारियों का असली कारण है। सो मुझे लगता है कि ये डिवाइस वास्तव में सोसाइटी को में पानी को स्वच्छ बनाने के लिए बढ़िया बना।